कि मार्च वरी गुर्मिलाइज किस्नल कडमी से आज का यह क्लास क्लास टेंथ के लिए है जिसमें आपको बताया जाएगा कि परिशन परिशन्चरन यानि वहन जीवों में विविन पदार्थों को एक भागयांग से दूसरी भागयांग तक पहुंचाना परिवहन का लाता है हम जानते हैं कि पाचन तंत्र में भोजन पचता है स्वसंतंत्र से आक्सीजन मिलता है यह आक्सीजन और भोजन परतेक कोश्ञांग तक पहुंचाना होता है जहां पर उनका श्वांगी करण होता है, कुछ श्वसन से उर्जा निकलती है, कुछ बिर्दी विकास में खर्च होती है, वहाँ पर कुछ उत्सरजी पदार्थ, वर्ज पदार्थ बन जाते हैं, जिन्हें उत्सरजन अंगों तक पहुंचाना होता है, इन सभी कारियों के लिए एक व्यवस सरल प्रकार के जियों में सभी कुछ क्याएं वातावर्ण के संपर्क में होती हैं, और सीधे विशरण विधी से सब कुछ आदान प्रदान हो जाता है, इसलिए सरल जियों में बहुत ही सरल यमीवा पैरामेशियम इस पंजज हाइट राहाज में परिवहन तंत्र पियावस जत्रिल संरं रचनाओं वाला होता है, वहाँ पर एक पदार्थ को बोजन, पोशक पदार्थ, जल और आक्सिजन को कोष्गाओं तक पहुचाना और कोषगाओं से कारवन डाया-प्रद जेघ वर्ज पदार्थ को सब्सर्जन अंगों तक पहुचाने के लिए एक का होता है खुला परिशंचरांतंत वह परिशंचरांतंत जिसमें रुधिर वाहिनियां नहीं होती है और उसका रुधिर जो है संपोर्ण शरीर में द्रव के रूप में भरा रहता है ऐसे परिवहन तंत्र को हम खुला परिशंचरांत रखते हैं कीटों में काक रोचेज में इन में खुला परिशंचरांत पाया जाता है इनके रुधिर का रंग लाल भी नहीं होता क्योंकि रुधिर में हीमोगलोविन नहीं पाया जाता उसके अस्थान पर हीमोसायनिन पाया जाता है कि दूसरा बंद परिशंचरां क्लोज सर्कुलर सिस्टम जब जिन जियों का रुधिर रुधिर वाहिनियों में बंद नलिकाओं में बहता है तो उसे हम बंद रुधिर परिशंचरां तंत्र कहते हैं परिशंचरां तंत् पहुचाना तथा कोश्काओं में बने कारवन डायाकसाइड उसर्जी पदार्थों को सर्जनंगों तक पहुचाने के लिए होता है यह परिभाण किया उसकता है अब हम देखेंगे मानों में परिशंचरान तंत्र मानों में हुमन में सर्कुलेटरी सिस्टम क्या है मानों में एक व्यवस्थित परिशंचरान तंत्र है बंद प्रकार का परिशंचरान तंत्र है यह दो प्रकार का पाया जाता है रुधिर परिशंचरान तंत्र और लासी का परिशंचरान तंत्र मानों में परिशंचरानतंत दो प्रकार का पाया जाता है एक रुधिर परिशंचरानतंत दूसरा लसी का परिशंचरानतंत ब्लड सर्कुलेटरी सिस्टम लिंफैटिक सर्कुलेटरी सिस्टम अब हम देखेंगे पहले रुधिर परिशंचरानतंत ब्लड सर्कुलेटरी क्या है घिसमें नाम से विधिद है रुधिर का वहहनि आना जाना नार रुधिर परिशंचराइब Madras रुधिर परिशंचनरतंत्र के तीन भाग हैं, नमबर एक रुधिर, नमबर दो रुधिर वाहिनिया, नमबर तीन हिर्दर, नमबर एक रुधिर, नमबर दो रुधिर वाहिनिया, नमबर तीन हिर्दर, जिसमें सबसे मुख्य भाग है, अब हुम देखें इन तीन भागों से मिल करके पूरा रुधिर परशंचरतंत बना हुआ है रुधिर क्या है रुधिर एक प्रकार का तरल संजोजी उतक है जिसका अध्यनक अच्छानों में आप उतकों के चैप्टर में कर रुधिर एक प्रकार का तरल संजोजी उतक है जो रुधिर वाहिनियों में बहता रहता ह इसके रुधिर का संघटन कंपोजीशन क्या है देखिए इसमें प्लाज्मा 55 प्रत्षत होता है लिक्विड मैटेरियल और 45 प्रत्षत रुधिर कणिकाएं होती है ब्लड कार्पू सेल्स होते हैं कणिकाएं होती है रुधिर कणिकाएं क्या है ये कणिका मेरचनाएं है जिने हम कुश्क्याएं भी कहते सकते हैं वो तीन प्रकार की रुधिर कणिकाएं पाई जाती हैं आर बीसी लाल रुधिर कणिकाएं डबलू बीसी स्वेत रुधिर कणिकाएं लेट लेट्स आर बीसी आर बीसी क्या है यह लाल नाम से विदितरलाल क्योंकि यह लाल होती है ये तस्तरी के आकार की गोल गोल कणिकाएं होती हैं जिनमें केंद्रक नहीं होता इनमें हीमोगलोविन नामक रंगा पदार्थ होता है जिसके कारण इसका रंग लाल होता है ध्यान रखें हीमोगलोविन के कारण रंग लाल होता है और यही लाल रूधिर कणिकाएं ही आक्स दिन होती है पूरुसों में इसकी नारमल सामान्य मात्रा 14-18 इंदुस्तान में 15% 14-15% होना चाहिए परंत महिलाओं में यह मात्रा 12-14% सामान्य मानी जाती है दूसरा डवलूबीसी यह सरच्छी कोश्क्याएं हैं इनमें केंद्रक होता है यह दो प्रकार की होती है Schuldर केजिए और जाली कारिसी नियीद्साइट्स ए ग्रेनिवर नियुलसाइट्स दानिदार रचना और परिव प्रिवर्कषान एशनाओं में लादे बेशी नेचर की होती है जोस्के जूर्चिट्ट्र्योश टीर्येशन करती है योशिनोफिल योशीन में यह रंग पकड़ लेती हैं इसलिए योशिनोफिल्स हैं यह सब में लच्छिदार केंद्र रखोते हैं दूसरा आप कणिका में मोनोसाइट्स लिंफोसाइट्स मोनोसाइट्स लिंफोसाइट्स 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 आंग से भोजन पदार्थ फेफ़डों से आक्सीजन तथा हार्मोन आधि को टार्गेट कोश्काओं तक पहुंचाती हैं ग्राही कोश्काओं तक पहुंचाती हैं दोसरा सुरच्छा डबलू वी सी कोश्काओं विविन रोगानों से एलर्जी याज के प्रति लड़ने का कारे करती हैं इस तरह सुरच्छा का कारे करती हैं प्लेटलेट्स थ्राम्बोसाइट रुधिर का ठक्का बनाती हैं यदि कहीं पर कट जाता है तो वहां रुधिर प्रो थ्राम्बिन नामक पदार्ग निकलता है जिससे रुधिर जम जाता है फाइब्रो इनर्जन बन जाता है और डाट बन करके रुधिर बाहिनियों को बं करती है हार्मोन का परिभयान करती है सुरच्छा परदान करती है डब बी ज की को साइन इस हमस्चा आउपलेट्स करता है जिससे ध्रांबोसिस करता है जिससे कटे विभाग में रुधिर क बंन हो जाता है डूसरा बाम रुधिर वाह हैं decía पतली पतली नलिया जिसमें रुधिर बहती हैं उधे blood vessels या रुधिर वाहिनिया कहते हैं यह तीन प्रकार की होती है धमनिया सिराय केस्याई धमनिया arteries सिराय मेंस केस्याई धमनिया वे रुधिर वाहिनिया है जो रुधिर को हिर्दय से सरीर के विविन भागों को ले जाती है दमनिया वे रुधिर वाहिनिया है जो रुधिर को हिर्दय से सरीर के विविन भागों को ले जाती है इनमें प्राय सुध रुधिर आक्सीजन युक्त रुधिर बहता है खुसफुस दमनी को छोड़ करके महा धमनी खुसफुस महा धमनी प्रमुख धमनिया है शिराएं वे रुधिर वाहिनिया जो सरीर के विभिन भागों से रुधिर को इकठा करके हिर्दय में लाती हैं उन्हें सिराएं कहते हैं उन्हें सिराएं कहते हैं यह सिराएं सिराओं में असुद्ध रुदिर कारबंडायाक साइड यूग रुदिर रहता है उसरजी पदार्थों यूग रुदिर रहता है इसलिए असुद्ध रुदिर कहते हैं और फुसफुस धमनी को छोड़कर फुसफुस सिरा को छोड़कर से सभी सिराओं में असुद धरुदिर रहता है, फुस-फुस सिराओं में सुद धरुदिर रहता है केश क्या हैं, जहां पर धवनिया जाकर सरीर के दूरस तभागों में तो चाके नजी पतली-पतली साखाओं में बढ़ जाती हैं वहीं से सिराएं प्रारंब होती हैं तो केश क्या है पतली-पतली सिराओं और धमनियों का जाल होता है इनकी वित्तियां बहुत पतली होती हैं इनमें छिद्र होते हैं ये केश क्या है अब हम देखते हैं धमनिया और सिरा में अंतर यह लिखा गया धमनिया और सिरा में अंतर धमनिया रुधिर को हिर्दै से सरीर के विभिन भागों में ले जाती हैं सिराएं जो है रुधिर को सरीर के विभिन भागों से इकठा करके हिर्दय में ले आती हैं सिराओं में प्राय धमनियों में सुध्ध रुधिर यानि आपसीजन रुधिर बैता फुस-फुस धमनी को छोड़ कर सिराओं में असुद्ध रुधिर यानि कारवंडाय आपसाइड रुधिर बढ़ता है फुश-फुश सिरा को छोड़ कर रुधिर धमनियों में अधिक दाब होता है सिराओं में कम दाब होता है जिसे प्रेसर कहते हैं धमनिया प्राया गहराई में पाई जाती है और सिराय प भित्ति मोटी होती है सिराओं की भित्त पत्ली होती है गया मैं डंवनीओं में लिमन है बीच में गुँआ दर पाईप जैसे ने लिए सिरसना है अंदर को रिक्ता स्थान है वह कम होता है स्चीराओं में अधिक होता है दमनीयों में वाल्व नहीं होते सिराओं में वाल्व होते हैं जो हिर्दयकी और खुलते हैं इन्थे्प enghrao कहते हैं अब एक देखाए कोई भी रुधिर वाहिनी ले लेन तो उसकнова obrashtOW और Beach में रिक्ष्थान में लिमन कहते हैं भित्ति बाहिनी भित्ति में तीन लेयर होता है ट्यूनिका इस्टरना जो बाहर होती है मोटी होती है ट्यूनिका मीडिका मीडिया और ट्यूनिका इस्टरना आज देखां यह धमनी है इसकी यह लिमन पतली है इसकी लिमन जादे है इसकी भित्ति मोटी है इसक में अंतर हो गया नेक्ट वीडियो में हम देखेंगे हिर्दय की संग्रचना और उसकी कारविदी